Hi everyone, welcome to Kajal vlogs. इस ब्लॉग में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ what I eat in a day, मैं क्या खाती हूँ पूरे दिन। चूँकि मेरा गोल है Muscle gain करना, weight gain करना, तो मैं वही डाइट फॉलो करती हूँ जिससे Muscle gain हो। वैसे मेरा रोज़ का डाइट सेम नहीं रहता है, चेंज होते रहता है थोड़ा बहुत। सुबह उठकर फ्रेश होने के बाद मैं हनी वाटर पीती हूँ या फिर लेमन वाटर पीती हूँ। सुबह एम्प्टी स्टोमक पानी पीने से बॉडी डिटॉक्सीफाई हो जाता है। पानी पीने के तुरंत बाद मैं ब्रेकफास्ट नहीं करती हूँ, कम से कम 30 से 40 मिनट बाद मैं ब्रेकफास्ट करती हूँ। और आज मैं ब्रेकफास्ट में ओट्स खा रही हूँ विथ बनाना। ओट्स में रिच अमाउंट ऑफ फाइबर रहता है जो हमारे स्टोमक के लिए अच्छा होता है और हमारे स्टोमक को फुलर रखता है। बनाना में रिच अमाउंट ऑफ न्यूट्रिएंट्स रहता है, जिसको weight gain करना है या जो gym जाता है उसको बनाना खाना ही खाना चाहिए। ब्रेकफास्ट करने के 1 से 1.5 घंटे बाद मैं स्प्राउट्स खाती हूँ। रात को ही मैं चना और मूंग भीगने के लिए देती हूँ और भीगने के बाद सुबह पानी को ड्रेन करके रख देने से एक दिन में अंकुरित निकल जाता है। चना खाना अच्छा होता है, पर अंकुरित चना उससे भी अच्छा होता है। घोड़ा को रोज़ चना खिलाया जाता है तो वह कितना तेज़ दौड़ता है, तो अगर इंसान भी रोज़ चना खाएगा तो अच्छा खासा एनर्जी मिल जाता है। अराउंड ट्वेल्व ओ क्लॉक मैं वन बनाना खा लेती हूँ या फिर वन एप्पल। फिर लंच टाइम होता है 2 या 2:30 बजे। लंच में डेली चावल, दाल, सब्जी यही सब रहता है। डेली दाल बनता है पर आज नहीं है। आज चावल, सब्जी, साग और नींबू का अचार है। फिर 1 घंटे बाद मैं प्री वर्कआउट मील लेती हूँ। प्री वर्कआउट मील लेना ज़रूरी है क्योंकि वर्कआउट करने के लिए एनर्जी लगता है, तो खाऊंगी तभी तो एनर्जी मिलेगा। रात को पालक पनीर बना था तो मैं पनीर का 4-5 पीसेस रख ली थी खाने के लिए। माइक्रोवेव में 30 सेकेंड्स मैंने हीट कर लिया क्योंकि डायरेक्टली फ्रीज से निकाल कर नहीं खा सकते। तो आज प्री वर्कआउट मील में पनीर, थोड़ा सा सूजी का हलवा और एक केला है। वैसे डेली पनीर नहीं रहता है, आज है। अब मैं gym से घर आ गई हूँ और पोस्ट वर्कआउट मील लूँगी। पोस्ट वर्कआउट मील में ब्रेड एंड पीनट बटर है। ये पीनट बटर ख़रीदा हुआ नहीं है, मैंने घर में बनाया है, इसलिए ये थिक बन गया है मेरे से, पर खाने में अच्छा है। साथ में मैं वे प्रोटीन लेती हूँ 1 हिप स्कूप वाटर में ऐड करके। मिल्क के साथ ऐड करके मेरे से खाया नहीं जाता।
पोस्ट वर्कआउट मील लेना ज़रूरी है क्योंकि वर्कआउट करने के बाद एनर्जी रहता नहीं है और मसल्स भी ब्रेक होता है, तो मसल्स की अच्छी रिकवरी के लिए वर्कआउट के बाद प्रोटीन एंड कार्ब्स लेना ज़रूरी है। फिर डिनर में आज दो मूली का पराठा, सब्जी और दोपहर का साग का भुजिया खा रही हूँ। बस यही था मेरा आज का दिन। मैं आशा करती हूँ what I eat in a day blog आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए ताकि मेरे वीडियोस आप तक पहुँच सके। Instagram में फॉलो कर लीजिए, Instagram आईडी है hi I am Kajal, link description में है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।